दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएँगे कि आरओ वाटर फ़िल्टर के अंदर लगी SMPS चालू है या फिर ख़राब, चेक करने के काफ़ी सिंपल और आसान तरीके हम बताते हैं, ताकि बिना मिस्त्री के अपने ही घर पर अपने आरओ की SMPS को खुद से चेक करने के काफ़ी सिंपल और कुछ सरल तरीके होते हैं। देखिए, सबसे पहले क्या करनी है, ये जो थ्री पिन प्लग है को बिजली की बोर्ड पे लगानी है। तो मैं यहाँ पर बिजली की बोर्ड पे लगा देता हूँ, ये लगा दिया। अब इसको चेक करने का बहुत ज़्यादा गणित नहीं है, काफ़ी सिंपल इजी तरीका है। यहाँ पर देखिए SMPS में ये जो इंडिकेटर है वो आ चुका है। अब सिंपल क्या करनी है, ये जो दो वायर होते हैं जो आरओ की मोटर और एलसी में सप्लाई जाती है, दोनों वायर को आपस में इस तरीके से जुड़ानी है। जुड़ाते ही यहाँ पर कुछ स्पार्क जैसे निकलेगी, देखना, ये देखिए चिंगारी आ रही है। ये ये दोनों वायर जोड़कर देखने से भी ये कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होती है, हमारी एस एम पी बिल्कुल चालू है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो जाती है कि ये जो SMPS है वो चालू है। ख़राब होगी तो चिंगारियाँ कई बार नहीं आती हैं। तो आपको मैं यहाँ पर एक आरओ की पुरानी मोटर पड़ी हुई है उसे चेक करके दिखा देते हैं। तो ये जो रेड वाला पॉइंट प्लस होता है, इस तरीके से जो वायर होती है जिसमें ब्लैक एंड वाइट होती है, ये भी प्लस पॉइंट होता है। तो यहाँ पर मैं इसकी एक वायर की कनेक्शन इस तरीके से कर लेता हूँ, दूसरी वायर को यहाँ पर जोड़कर देखता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारी आरओ की मोटर है वह बिल्कुल चालू हो चुकी है। देख सकते हैं आप, ये जो मोटर है वो कंपन कर रही है, वाइब्रेशन हो रही है, चालू हो चुका है। इस तरीके से आप जो है अपने R O S M P S को घर पर बिना किसी मिस्त्री के काफ़ी इजी तरीके से चेक कर सकते हैं। सिंपल आपको करना है, दोनों वायर को आपस में जुड़ाकर देखनी है, इस तरीके से कंफर्म हो जाती है। हमारी वीडियो से जानकारी मिले तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से लाएंगे नई वीडियो नई जानकारी लेकर।